चुनाव के में एक नाम डीके शिवकुमार, जिसको याद रखिए। और Madhya Pradesh से एक समानता ये कि वो भी जिस तरह Madhya Pradesh में कमलनाथ जी हैं, बिजनेस परिवार से आते रहे, बिजनेस संभालते भी रहे और काफ़ी माना जाता है कि जब अगर उनकी वेल्थ की भी हम बात करें तो वो भी उस दृष्टि से भी वो काफ़ी सबल एक पॉलिटिकल लीडर के तौर पर सामने आते हैं। कर्नाटक में डीके शिवकुमार को पूरी कमान सौंपी गई प्रदेश अध्यक्ष, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते पूरा कैंपेन उन्होंने डिजाइन किया, उसमें वित्तीय संबल जो है वो भी खूब उन्होंने प्रदान किया और बड़ी चतुराई से उन्होंने पूरे कैंपेन को लीड किया। महत्वपूर्ण बात यह है कि जिस तरह से वहां पर उनका 1300 करोड़ की वेल्थ उनकी मानी जाती है और कर्नाटक के सबसे धनी विधायकों में शुमार होता है शिवकुमार जी का। तो Madhya Pradesh में कमलनाथ जी, कर्नाटक में शिवकुमार जी, एक समानता आप देखते हैं कि पार्टी अब ये मान रही है, चूंकि अब वो बहुत अधिक राज्यों में कांग्रेस मौजूद नहीं है इस समय, तो फाइनेंशियल रिसोर्सेज और खुद की ताकत पार्टी में ऐसे लीडर की उसे ज़रूरत होती है जो अपने संसाधनों का भी इस्तेमाल कर सकें, जिनके पास न सिर्फ समझ हो बल्कि वो वित्तीय संसाधनों को भी मैनेज कर पाएं। तो शिवकुमार और कमलनाथ जी के तौर पर एक मॉडल भी कांग्रेस को मिला है, क्योंकि 2018 में इसी मॉडल के चलते बहुत कम समय में, आ, मुझे याद है 1 जून आ, के आसपास एक कमान मिली थी 2018 में कमलनाथ जी को और दिसंबर में चुनाव था, तो लगभग 9-10 महीने में उन्होंने पार्टी को ऑर्डर में लाने की कोशिश की थी और पार्टी को वहां वो ले आए थे जो बहुत इम्पॉसिबल माना जा रहा था, और अभी भी मौजूदी मौजूद बहुत मजबूती से वो डटे हुए हैं। तो एक समानता का एंगल ये जरूर हमें नजर आता है। अब कांग्रेस क्या आगे भी राज्यों में इस मॉडल पर बढ़ेगी जहां उनके फाइनेंशियल कैपेबल लीडर्स होंगे, क्या उनको कमान सौंपने का एक मॉडल वो अपनाएगी?